अगला सवाल है मुंबई से शेक मुस्तकीम क्या हम गैर मुसल्मानों को नमस्ते बोल सकते हैं और अगर वो हमें नमस्ते कहे तो जवाप में नमस्ते या नमस्कार कह सकते हैं या नहीं भाई ने बुत अच्छा सवाल किया कि जो हमारे हिंदू भाई है हम उन्हें नमस्कार या नमस्ते कह सकते हैं नमस्ते ये सांस्कित वर्ड है जो नमस और ते से मिला हुआ है नमस का मतलब है जुकना अपने सर को जुकाना नमस्ते का मतलब अपने सर को जुकाना ते मतलब आपके सामने यानि नमस्ते का मतलब मैं आपके सामने सर जुकाता हूँ इसलाम में इसकी बिल्कुल भी ज़ज़त ने है क्योंकि हम मुसल्मान हम इमान वाले सिर्फ अल्ला के सामने सर जुकाता है और अल्ला ने इससे मना फर्माया है अल्ला के इलावा किसी और के सामने नहीं सर जुखा सकते हैं हम नमस्ते या नमस्कार नहीं कह सकते हम हमारे हिंदु भाई के रेस्पेक्ट करते हैं उनकी इज़त करते हमारे दोस्त जो हिंदु भाई हैं उनकी इजद्स करते हैं हमारी जो teacher Hindu भाई है हमारे जो Guru है उनकी इजद्स करते है लेकिन हम अपना सर उनका सामने नहीं जोखा सकते क्योंकि Allah Emmanuel ने इसे मना परमा ए और ये सिर्फ ALLAH ताला का हक है कि सर अल्छा के सामझे जोखेंगा अल्लाह वारित अलाह के अलावा किसी के भी सामने हम सर नहीं जोका सकते यह शिर्क है सबसे बड़ा गुना है इसी बुनियाद पर नमस्ते या नमस्कार कहना शिर्क है सबसे बड़ा गुना है नहीं करना चाहिए हराम है बूँए और लाह वारे कर दो खर्माता है सुरह निसा सुनलेशार अायत नमोभर 88 जिसमें बूँए आश बालाख योए निटीड़ फल्माता है कि अल्लाह इस गुणा को माफ नहीं करेंगा कि उसके साथ हुआ जाए इसके सिवा जो भी गुणा होंगे जिसके लिए चाहेंगा माफ करेंगा और जिसने शिर्क किया जिसने अल्ला के साथ किसी को शरीक ठहराया तो उसने सबसे बड़ा गुना किया उसने सबसे बड़ा गुतान बाद है जिसने अल्ला अबाई ताला के साथ शिर्क किया जिसने अल्ला कि अल्ला किसी और के सामने सर जुकाया उसने शिर्क किया, सबसे बड़ा गुना किया अल्ला इसको माफ नहीं करेंगा अगर इस पर मर गए, शिर्क करते हुए मर गए तो अल्ला इसको माफ नहीं करेंगा लहाजा नमस्कार यद नमस्ते नहीं गल सकते हराम है शिर्क है सबसे बड़ा होगा है सवाल पुछने के लिए आप मुझे मैंसेज कर सकते हैं वाट्सप पर पहले अपना नाम अपने शहर का नाम और अपना सवाल आप मुझे WhatsApp पर भीज सकते हैं मेरा WhatsApp नंबर है 9561-942454 आप अपना सवाल मुझे Instagram पर भी भीज सकते हैं या फिर आप मुझे email भी का सकते हैं तलतबेक988.gmail.com आप अपना सवाल comment box में comment भी का सकते हैं